नमस्कार, स्वागत करते हैं आप सभी का एजुकेशन के एट सिक्स में। लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा के हर वीडियो का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले जा सके। तो नई भर्ती है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, 9760 पदों की ये बम्पर बहाली है। किसके लिए? तो जी हाँ, आप सभी छात्र एलिजिबल होंगे। लेकिन मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पहले बता दूं कि ग्रेजुएशन अगर आपने कंप्लीट कर रखा है और साथ में आपने बीएड या डीएलएड की डिग्री अपने पास रखी है तो आप यहाँ पे होंगे एलिजिबल। यहाँ पे तीन तरह के पोस्ट दिए गए हैं। इन तीन तरह के पोस्ट के लिए जो एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है for the senior teacher grade two को लेकर TGT recruitment है ये। देखिएगा ध्यान से, यहाँ पे वो कैंडिडेट जो कि इंटरेस्टेड हैं इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए, आपको बता दें कि ये राजस्थान लोक सेवा आयोग की तरफ से वैकेंसी अपडेट की गई है। अब यहाँ पे जो बात उठी है कि राजस्थान सरकार यहाँ पे क्या अन्य जो राज्य हैं उन छात्रों को भी आवेदन करने का मौका दे रही है, तो बिल्कुल अगर आप अन्य देश अन्य राज्यों से हैं तो आप यहाँ पे आवेदन भी कर सकते हैं, लेकिन एज ए जनरल कैंडिडेट आप यहाँ से यहाँ पे कंपटीशन में शामिल होंगे। चलिए जानते हैं क्या है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और क्वालिफिकेशन एज को लेकर और सिलेबस पैटर्न क्या है हमारा इस बार, तो देखेंगे और जानेंगे संपूर्ण विश्लेषण के साथ। अगर आप बिहार के परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो आज ही Unacademy के लर्निंग प्लेटफॉर्म को डाउनलोड करें और यहां से एनरोल करें अपने मोबाइल नंबर के साथ और BPSC गोल सेलेक्ट करके अपने सब्जेक्ट को चूज कर लीजिएगा। एक रेफरल कोड मैं आपको यहां से देना चाहूंगा जो कि जितेंद्र टेन है, और इस रेफरल कोड को अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट किसी भी कोर्स पे अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों यही नहीं, अगर आप बिहार दरोगा मेंस देने जा रहे हैं इस साल तो आपके लिए यहाँ पे सत्रह से लेकर चौबीस तारीख तक यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, जो कि हिंदी और जीके जीएस का पेपर आपका प्लस टेस्ट थ्री में जा सकता है। यही नहीं, बिहार BPSC परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो बिहार स्पेशल एक ऐसा टॉपिक है जो जहां से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो छब्बीस अप्रैल को यहाँ पे जोड़ना ना भूलें। और भारतीय राज्य व्यवस्था परीक्षण को लेकर भी यहाँ पे आपको नौ अप्रैल को अपडेट किया जाएगा क्लास, जो कि डीके चौधरी सर अपडेट करेंगे। BPSC सीडीपीओ की एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए भी फुल मॉक टेस्ट Unacademy लेकर आ रहा है दस अप्रैल को शाम को छः से आठ बजे के बीच में। आप अटेंड करिए इन सभी फ्री क्लासेस को, उसके बाद ही आप डिसाइड करें कि आपको प्लस फीचर में जाना है या नहीं जाना है। जब आप प्लस फीचर में जाते हैं तो आपको यहाँ पे लाइव टेस्ट सीरीज के साथ साथ आपको घर बैठे परीक्षाओं की तैयारी करने का मौका मिल रहा है। मेंस तक की तैयारी आप यहाँ से घर बैठे कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी स्टडी मटेरियल, पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिलेगा आपको, आप यहाँ प्लस फीचर में अगर ज्वाइन होते हैं तो। बिहार के किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे बिहार के टॉप एजुकेटर एजुकेट करेंगे आपके आने वाले आगामी परीक्षाओं के बारे में भी और आपके कोर्सेज को लेकर भी ये सीरियस होंगे। तो यहाँ पे अड़सठवीं BPSC का प्रीलिम्स और मेंस को लेकर भी फाउंडेशन बैच शुरू किया जा रहा है, जो कि तीस मार्च दो हज़ार बाईस से अपडेट हो चुका है। तो जो भी छात्र जुड़ना चाहते हैं आज ही जुड़ें Unacademy के इस लर्निंग प्लेटफॉर्म पे।
ये उनके प्राइसेस हैं, तो प्राइसेस में टेन परसेंट का डिस्काउंट के लिए आप लोग जितेंद्र टेन जो है रेफरल कोड यूज़ ज़रूर कर लीजिएगा, आपको फ़ायदा मिल सकता है यहाँ से। ओके दोस्तों, तो अब चलते हैं इस नोटिफिकेशन पे जो कि राजस्थान लोक सेवा आयोग की तरफ से अपडेट किया गया है। अन्य राज्य से अगर आप आते हैं तो भी आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं। बस यहाँ पे आपको अगर किसी कैटेगरी में आप आते हैं तो उसका लाभ नहीं भी उठा पाएंगे, आप यहाँ पे जनरल कैंडिडेट की तरह ही आवेदन कर सकते हैं। तो ये वैकेंसी TGT की वैकेंसी है। जो भी छात्र शिक्षक बनने का सपना देख रहे हैं उनके लिए आज एक नया नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है फ्रॉम आरपीएससी यानी कि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा। तो मैंने इसको डाउनलोड कर रखा है इस नोटिफिकेशन को आपके लिए, आप भी इसको डाउनलोड करके अच्छे से रीड आउट कीजिए। पहले तो ये वैकेंसी जो निकाली गई है तीन तरह की वैकेंसी है दोस्तों यहाँ पे, जिसमें कि अलग अलग पोस्ट निकाले गए हैं। जैसे कि RPSC senior teacher two non TSP area को लेकर अगर देखें हम यहाँ पे, तो ये वैकेंसी दोस्तों आठ हज़ार तीन सौ संतानवे पदों की टोटल। अगर R RPSC senior teacher TSP area की अगर हम बात करें तो तेरह सौ तेरह पोस्ट है यहाँ पे, जी हाँ, उनके लिए। RPSC senior teacher grade two में अगर हम सहरिया एरिया की बात करें, जो भी सहरिया एरिया है तो उनके लिए पचास सीट है यहाँ पे अवेलेबल आवेदन करने के लिए। तो ये कुल मिला के, और कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं तो सब्जेक्ट वाइज आप सीट यहाँ पे देख सकते हैं। अंग्रेजी के लिए कुल सोलह सौ अड़सठ पद हैं यहाँ पे, जो कि कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं। और ये तीन तरह के पोस्ट हैं यहाँ पे जो कि आप देख सकते हैं इस एरिया में, ठीक है। अब यहाँ पे जो कैटेगरी में छात्र आते हैं ये तो भाई राजस्थान के छात्रों को फ़ायदा मिलेगा, बट अन्य राज्यों से अगर आप आते हैं तो आप यहाँ पे अपना सीट टोटल देख सकते हैं। ओके, महिला और जो भी छात्र अन्य आते हैं महिला कैटेगरी में आपके जनरल में, वहाँ से अन्य राज्यों के छात्र भी आवेदन करेंगे तो उनको फ़ायदा मिलेगा। हिंदी का पेपर है जहाँ पे इसके लिए हिंदी सब्जेक्ट के लिए बारह सौ अंठानवे पोस्ट हैं, वहीं गणित के लिए सोलह सौ तेरह पोस्ट हैं, संस्कृत के लिए अठारह सौ पोस्ट हैं और विज्ञान के लिए पंद्रह सौ पैंसठ पोस्ट है। तो आप अगर अपने इन सभी सब्जेक्ट्स में ग्रेजुएशन किया है, साथ में अगर आपने बीएड या डीएलएड कर रखा है, then you can also apply for the post. Age criteria को लेकर भी यहाँ पे चर्चा की गई है दोस्तों। तो आपका एज क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, तो एज क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो आप 18 वर्ष कम से कम होने चाहिए, जी हाँ, दो हज़ार एक जनवरी दो हज़ार तेईस तक, और आप जो है 40 साल के होने चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा आपका जो एज क्राइटेरिया है। Salary की बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पे, तो Salary भी काफ़ी अच्छी खासी है। ग्रेड पे आपका बयालीस सौ का है, तो ये फिक्स पे है आपका, तो ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे कम से कम आपका जो Salary स्केल है कम से कम जो है तीस से पैंतीस हज़ार के आसपास की Salary बन सकती है स्टार्टिंग में।
जो भी इस पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे छात्र, उनका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, बैचलर डिग्री जो भी रिलेटेड आपका सब्जेक्ट है, जैसे कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक, जिसके लिए भी आप आवेदन करेंगे तो ये सभी के सभी सब्जेक्ट आपके होने चाहिए, ठीक है। ये ऑप्शनल पेपर है आपका, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, संस्कृत, उर्दू और पंजाबी विषय भी इसमें शामिल किया गया है। तो जो भी छात्र पंजाब से हैं भाई, उनके लिए भी अच्छी एक अपडेट है, ठीक है। जो छात्र बिहार से हैं, देखिए उनके लिए दूसरी जो राजकीय भाषा बिहार है, यूपी का उर्दू, यहाँ पे उसके लिए भी सीट अवेलेबल है। विज्ञान के विषयों की अगर हम बात करें तो ग्रेजुएट होना चाहिए साइंस में अगर आपने किया है, यूजीसी एफिलिएटेड आपका कोर्स होना चाहिए। और physics, chemistry, zoology, botany, microbiology, biotechnology, biochemistry में डिग्री आपका कंप्लीट होना चाहिए। इसके अलावा जो दोस्तों आपने डिप्लोमा इन एजुकेशन जो किया है, डीएलएड जो किया है, या आपने बीएड किया है, इन सभी सब्जेक्ट में ही तो ही आप आवेदन करेंगे। अगर हम सोशल साइंस की बात कर ले तो यहाँ पे history, geography, economic, polity science, political science, sociology, public administration और साइकोलॉजी में आपका डिग्री होना चाहिए। साथ में डिप्लोमा इन एजुकेशन यानी कि डीएलएड का भी कोर्स आपके पास होना चाहिए और recognise by the National Council of Teacher Education यानी कि एनसीटीई के द्वारा ये है गवर्नमेंट के थ्रू आपका एफिलिएटेड होना चाहिए। ये जो सर्टिफिकेशन है किसका भाई, तो बीएड या डीएलएड का, तो then you you can apply. तो आपको मैंने क्वालिफिकेशन बता दिया, एज क्राइटेरिया बता दिया, Salary बता दी कि Salary कितनी मिलेगी। तो यहाँ से जो मेन फोकस्ड है कि आपको जो है इन सभी सीट के लिए आवेदन करने का मौका जो है दिया जा रहा है। आप लोग एक एक करके भी सारा चीज़ चेक कर सकते हैं। देखिए आरक्षण का फायदा सिर्फ और सिर्फ राजस्थान के छात्रों को ही मिलेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आप आवेदन करते हैं अन्य राज्यों से तो आपका जो है यहाँ पे आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। तो इस चीज़ को हम लोग स्किप करते हैं, आगे बढ़ते हैं और चयन का जो प्रक्रिया है यहाँ पे देख लीजिएगा। अभ्यर्थियों को चयन प्रतियोगिता परीक्षा देना होगा, उसके माध्यम से ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो आपको एक टेस्ट भी देना होगा, आरपीएससी उसका टेस्ट कंडक्ट कराएगी और आवश्यकता पड़ने पर आयोग के द्वारा जो उत्तर पत्रक और उत्तर पुस्तिका होगी मूल्यांकन में स्केलिंग भी की जाएगी, यानी कि नॉर्मलाइजेशन भी हो सकता है। बहुत ज़्यादा अगर फॉर्म यहाँ पे आते हैं और बहुत ज़्यादा छात्र आवेदन करते हैं तो परीक्षा का स्थान एवं माह जो है ये आपको तिथि उसके संबंध में सूचित किया जाएगा। आरपीएससी की वेबसाइट पे आप लोग विजिट करते रहिएगा। परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम जो है आपको दिया गया है, जो कि आरपीएससी के नियमावली के अधीन बनाया गया है। इसके पाठ्यक्रम यानी कि जो इसका सिलेबस है वो भी वेबसाइट पे अवेलेबल है, वो लोग वो भी आप लोग चेक कर सकते हैं या फिर इसी नोटिफिकेशन में दिया गया है, सब कुछ आप लोग चेक कर सकते हैं। आवेदन करने का जो प्रक्रिया है देखिए 11 अप्रैल से शुरू होने वाला है और 10 मई को ये समाप्त हो जाएगा, last date है दोपहर 12 बजे तक। तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग, है ना, रात्रि 12 बजे तक, माफ करेंगे।
आवेदन कैसे करना है, आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, वहाँ से ऑनलाइन अब जो भी पोर्टल है उसको ओपन कीजिए, अप्लाई ऑनलाइन वाले लिंक पे क्लिक कीजिए और एस एस ओ पोर्टल को भी क्लिक करके लॉगिन कीजिए। वहाँ पे जो भी आप लॉगिन करेंगे छात्र, वहाँ पे आपको ओ टी आर मिलेगा, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, यानी कि रजिस्ट्रेशन करने में कोई गलती आप लोग बिल्कुल मत कीजिएगा। जो भी आपका नाम, पिता का नाम, जन्म तिथि और सेकेंडरी कहाँ से आपने किया है, PAN card, voter card, driving licence, ये सब डालने में गलती मत कीजिएगा। ये सब का प्रूफ जो है आप लोग को O T R one time registration ही है। यहाँ पे एक बार गलती हुआ दोबारा रजिस्ट्रेशन करने का मौका भी आपको नहीं मिलेगा। अभ्यर्थी को परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन भरने के पश्चात recruitment पोर्टल पर भुगतान की सुविधा में आपको यहाँ पे जो है पेमेंट भी करना पड़ेगा। तो देखिए, जो जनरल कैटेगरी से छात्र आते हैं और अन्य राज्यों से आते हैं उनके लिए साढ़े तीन सौ रुपया फीस चार्ज रखा गया है विद जीएसटी जो भी लग जाए यहाँ पे। E W S category, O B C, B C category में है, आप राजस्थान से हैं तो ढाई सौ रुपये में फॉर्म भर सकते हैं। एस सी एस टी से आते हैं तो डेढ़ सौ रुपये में फॉर्म भर सकते हैं राजस्थान के छात्र। जो छात्र यहाँ पे महिला वर्ग से हैं उनको भी यहाँ पे पेमेंट में रिलैक्सेशन मिलेगा, लेकिन राजस्थान से वो होनी चाहिए। तो इस तरह से आपको पहले पेमेंट करना होगा, उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होगा। जो छात्र राजस्थान से हैं अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर अच्छे से स्कैन कर लीजिएगा और अच्छे से उसका नंबर वहाँ पे पुट डाउन कीजिएगा, क्योंकि ये सारी चीज़ें ही चेक होंगी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय। आप इस तरह से यहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपने लेट फीस यहाँ पे किया तो भाई पाँच सौ रुपये तक आपसे जुर्माना लिया जाएगा और फीस भरवाया जाएगा, ठीक है। दस दिन के बाद अगर आप लोग पेमेंट करते हैं तो लेट वगैरह मत कीजिएगा, इतने में काम हो जाएगा, आप लोग आवेदन कर लीजिएगा। ये रहा सिलेबस दोस्तों, अगर आप लोग यहाँ पे देखना चाहते हैं तो ज़रूर देखिएगा। Scheme and syllabus competitive exam को लेकर पेपर वन होगा और पेपर टू भी होगा। यहाँ पे पेपर वन में आपको क्वेश्चन जो होगा 200 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, दो घंटे का पेपर होगा, 100 क्वेश्चन होगा, ठीक है। और यहाँ पे geography, history, cultural, general knowledge, Rajasthan से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे जनरल नॉलेज में, तो जहाँ भाई राजस्थान का जीके आपको पढ़ना पड़ेगा। करंट अफेयर भी राजस्थान से रिलेटेड होंगे। General knowledge of world and India के बारे में भी आप लोग पढ़ सकते हैं। एजुकेशनल साइकोलॉजी भी यहाँ पे आपको पढ़ना है। Negative marking shall be applicable in the equivalent of answer for every wrong answer one third, यानी कि पॉइंट टू, सॉरी माफ करें, वन बाई थर्ड, यानी कि नंबर आपके काटे जाएंगे, वन थर्ड है ये, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो ये आपके मार्क्स हैं गलत नंबर के लिए। Wrong answer shall mean incorrect answer of multiple answer, तो यहाँ से आप एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं, ज़्यादा गलती मत कीजिएगा, ये पेपर आप सॉल्व करते हैं तो। वहीं पेपर टू जो है आपका, Question paper will carry 300 marks, ढाई घंटे का ये पेपर होगा, डेढ़ सौ क्वेश्चन होगा और ये एमसीक्यूज क्वेश्चन होंगे पेपर टू में भी। यहाँ भी आपको जो है वन थर्ड जो है निगेटिव मार्किंग हो। ये आपका एग्जाम पैटर्न मैंने बता दिया। टोटल 500 मार्क्स का आपका पेपर होगा, जिसमें कि पेपर वन 200 का और 300 नंबर का पेपर टू रखा जाएगा। सिलेबस को देखिए आप लोग अच्छे से पढ़िए, यहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के क्या-क्या सिलेबस हैं, यहाँ पे फीस के बारे में सब कुछ अपडेट कर दिया गया है। और जो भी छात्र देखिए राजस्थान से हैं, कैटेगरी में आते हैं, उनके लिए अपडेट है कि अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में है तो आपका इतना से ज़्यादा जो है एनुअल साल, सालाना इनकम जो है नहीं होना चाहिए। अनुसूचित जनजाति से आते हैं तो ये सब ध्यान रखिएगा। ये सारा अपडेट यहाँ से अपडेट अपग्रेड किया गया है। और ये इसके लिए आपको सर्टिफिकेट भी बनता है, जो छात्र राजस्थान से हैं वो अपना सर्टिफिकेट बनवा के ही अप्लाई करेंगे यहाँ पे पहले तो, है ना। और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए सारी व्यवस्थाएं जो है बताई गई हैं। महत्वपूर्ण बिंदु अगर आप लोग बोलेंगे इसका फॉर्म भर के बताएं तो ज़रूर बताया जाएगा। 11 अप्रैल तक आप इंतज़ार करना पड़ेगा आपको। ये नोटिफिकेशन आ चुका है, यहाँ पे नई वैकेंसी है, करीब 9760 पदों की टोटल वैकेंसी है, जिसका अपडेट हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से दे दिया है दोस्तों। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ऑफिशियल वेबसाइट से हमने आपको दिखाया है। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, और आपका कोई भी डाउट है तो क्वेश्चन कर सकते हैं आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में।